गाइस स्वागत है आपका एक बार फिर से आप ही के यूट्यूब चैनल में। और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे IRFC Indian Railway Finance Corporation Limited को लेकर। IRFC के अंदर आप लोग देखोगे फाइनली अपर सर्किट 20% की जो इसकी लिमिट है ना वो स्टॉक ने अचीव कर ली है। छियासठ रुपये नब्बे पैसे के भाव पर शेयर पहुंच चुका है। 20% का अपर सर्किट और हाई वॉल्यूम के चलते आप लोग देखोगे स्टॉक में ये हाई स्पीड के साथ ग्रोथ देखने को मिली है। और यहाँ से आप लोग देखोगे आज की सुबह की वीडियो में भी आपको बोला था कि इसके अंदर एक मौका है। जब ये 62 के आसपास था तब भी आपको बोला था कि 57 के आसपास का स्टॉप लॉस लेकर अगर एंट्री लेना चाहो तो इंट्राडे के लिए एंट्री ले सकते हो। ये स्टॉक की 20% की जो है सर्किट लिमिट थी, तो वहां से आप लोग देखोगे स्टॉक बासठ रुपये से लगभग हमें जो है अभी ऊपर में पाँच रुपये उछलते हुए नजर आया है। तो काफ़ी शानदार रैली स्टॉक में बनी है और लगभग आप लोग देखोगे चालीस करोड़ पैंसठ लाख के करीब हाई वॉल्यूम हमें स्टॉक में देखने को मिली है। अब आती है मेन बात स्टॉक में एंट्री लेने की, क्या शॉर्ट टर्म के लिए, इंट्राडे के लिए, ठीक है, कल के लिए इसके अंदर एंट्री लेना सही रहेगा या फिर नहीं। देखो भाई यहाँ से स्टॉक के ऊपर थोड़े खतरे अब बढ़ रहे हैं, ठीक है। जैसे जैसे स्टॉक आप लोग देखोगे ऊपर जा रहा है, कल के प्रीवियस ट्रेडिंग सेशन के दौरान आप लोग देखोगे पंद्रह परसेंट के करीब स्टॉक में उछाल आया और आज आप लोग देखोगे बीस परसेंट के करीब, यानी दो दिन के अंदर अंदर पैंतीस परसेंट जो उछाल है वो इसके प्राइस में आ चुका है। ऐसे में अब स्टॉक के अंदर फ्रेश एंट्री लेना इस मौके ऊपर एक जो ना भी आपका गलत डिसीजन साबित हो सकता है। यही तो आप लोग गलती करते हो, जब ये शेयर नीचे के भाव में मिल रहा था तब आप लोगों ने यहाँ पर नहीं देखा। और हमारी प्रीवियस वीडियो पर कमेंट आ रहा है कि आपकी वजह से ओएफएस के डर की वजह से हमने जो है इसको बेच दिया। देखो भाई ओएफएस की अपडेट आई, उसी दिन मैंने आपको के, अवेयर किया था कि भाई ओएफएस की अपडेट के चलते स्टॉक में गिरावट आएगी और नीचे के लेवल में दोबारा से अगर स्टॉक मिलेगा तो वहां से उठाना। तो ये मैंने आपको बोला था भी नीचे के लेवल से अगर मिलेगा दोबारा उठा लेना। ऐसा नहीं, एक तो पहले वीडियो कंप्लीट नहीं देखते फिर उसके बाद हमें ही ब्लेम करते हो। क्या वहां से आप लोग देखोगे जब ये शेयर 52 के आसपास था, ओएफएस की अपडेट आई, स्टॉक में कितना बड़ा फॉल बना, नीचे में 43 के आसपास आया था, तब आप लोगों ने कमेंट नहीं किया कि भी स्टॉक में इतना बड़ा फॉल आ गया सर आपकी वजह से बच गए हैं। हाँ, बहुत सारे निवेशक बचे थे। अगर उस दिन उसने जिसने भी वो वीडियो देखकर अपना जो पैसा वो निकाला, उसके अगले दिन जैसे स्टॉक में फॉल बना ना बिग, फिर उसके बाद आप लोग देखोगे 43, 44 इस लेवल के आसपास से भी आपको बोला था कि 43 के आसपास आएगा, 44 के आसपास आएगा, 46 के आसपास, यहाँ से स्टॉक में एंट्री लेने का मौका है। और शॉर्ट टर्म स्विंग ट्रेड वाले ही स्टॉक में एंट्री लीजिए। लॉन्ग टर्म पोजीशन अगर आप लोग सोच रहे हो कि लॉन्ग पोजीशन बनाकर स्टॉक में चले तो वो आपको लॉन्ग पोजीशन बनानी है ओएफएस के बाद। ये मैंने आपको बोला कि लॉन्ग पोजीशन बनानी है ओएफएस के बाद, और लॉन्ग पोजीशन बनाने से पहले ओएफएस से पहले स्टॉक में ट्रेडिंग करने का मौका मिल रहा है तो ट्रेडिंग कीजिए भाई। एक तो वीडियो कंप्लीट नहीं देखते, उसके बाद हमें ही ब्लेम करते हो कि आपकी वजह से हमें ये हो गया, हमें वो हो गया है। भैया ऐसी गिल्टी फील करने से या फिर कमेंट करने से आपने जो गलती दोहराई है वो नहीं सुधरने वाली, ठीक है। और यहाँ पर जो मेरे को ब्लेम करें ना, पर डे रेगुलर अपडेट देता हूँ RVNL, IRFC, IRCON per day, और हर वीडियो में आपको एक ही बात बोलता हूँ, एंट्री लेने का मौका है, ये लेवल ब्रेक होगा तो ऊपर में ये टारगेट स्टॉक दिखाएगा, ठीक है। प्रीवियस वीडियो में बोला था कि पचपन रुपये के टारगेट कहीं नहीं है, जब ये स्टॉक फोर्टी नाइन के आसपास था ना, तब आपको बोला था कि स्टॉक में फिफ्टी रुपये, फिफ्टी फाइव प्लस के टारगेट स्टॉक में यहाँ से कहीं नहीं है। पहला टारगेट फिफ्टी फाइव का, सेकंड हमारा सिक्सटी का, दोनों ब्रेक हुए, ऊपर में स्टॉक निकला है, तो अब यहाँ से थोड़ा सा खतरा स्टॉक के ऊपर है, इसलिए फ्रेश एंट्री ले रहे हो लॉन्ग शॉर्ट टर्म या फिर स्विंग ट्रेड के लिए तो सबसे बेस्ट है अभी एक फॉल आने दो उसके बाद, और यहाँ से फॉल स्टॉक में बनेगा, चाहे वो आज शाम तक बन जाइए या फिर कल के दिन बने, ठीक है। तो हल्का सा फॉल आएगा, ऐसा नहीं कि स्टॉक जो है ना तीस चालीस परसेंट टूटेगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। अगर पाँच दस परसेंट स्टॉक ऊपर के भाव से टूटते हुए नजर आए ना, वो बड़ा फॉल नहीं है, वो छोटे निवेशकों के लिए मौका रहेगा, ठीक है। तो यहाँ से अगर ये शेयर आपको फिर से साठ के आसपास आते नजर आए तो अट्ठावन के आसपास आए, तो वहां से एक अच्छा मौका होगा स्टॉक में फ्रेश एंट्री लेने का, शॉर्ट टर्म वाले स्विंग ट्रेड वाले उनके लिए एसएल पुट करके स्टॉक के साथ चलना। तो ये स्ट्रेटेजी आगे की हमारी रहेगी। अभी के टाइम फ्रेश एंट्री लेना शॉर्ट टर्म के लिए थोड़ा खतरा साबित हो सकता है। अभी प्रॉफिट बुकिंग के संकेत रहेंगे तो भी आपको पता है कैसा माहौल बनेगा। अभी के टाइम तो आप लोग देखोगे एक हाई वॉल्यूम चलते स्टॉक अपर सर्किट में लॉक है। कल के दिन भी आप लोग देखोगे स्टॉक में एक अच्छा माहौल बन सकता है सुबह सुबह। अगर प्रॉफिट बुकिंग क्या पता अभी शाम तक ही इसमें सेलिंग ऑर्डर लग जाए तो उसका नेगेटिव इफेक्ट स्टॉक के ऊपर रहेगा। तो अभी के टाइम जो पैंतीस चालीस परसेंट स्टॉक भागा है उसके बाद स्टॉक में कूदना एक गलत निर्णय साबित हो सकता है। अगर आपकी पहले से होल्डिंग है तो आप लोग जो है भी रिस्क ले सकते हो अभी, ठीक है। एसएल वगैरह लेके चलोगे तो सही रहेगा। और शाम की वीडियो में आपको जो है भी कल के लेवल्स बता दिए जाएंगे। अभी के टाइम जो इसका एसएल बन रहा है ना वो आप लोग देखोगे सिक्सटी टू के आसपास का, आप लोग एसएल वगैरह पुट करके चल सकते हो। I hope आपके सारे डाउट्स दूर होंगे स्टॉक को लेकर, बाय होल्ड सेलिंग को लेकर बहुत बड़े सवाल है, बहुत ज़्यादा कमेंट आ रहे थे, तो आपको स्ट्रेटेजी फॉलो करनी चाहिए अभी अभी के time. And thank you for watching the video.